Hello everyone, welcome to our channel Star IQ। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि फीमेल सुपरवाइज़र और लैब अटेंडेंट का एग्ज़ाम आ रहा है, तो क्वेश्चंस की सीरीज़ तो सर ने चला ही रखी है, तो कुछ और ऐड ऑन किए हैं मैंने भी। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है, एजादिराचेटा इंडिका किसका वैज्ञानिक नाम है, किसका साइंटिफिक नेम है? तो ये किसका साइंटिफिक नेम है बेटा? ये है नीम का, ठीक है। तो ये हमारा साइंटिफिक नाम हो गया किसका, नीम का। सागौन का हुआ टेक्टोना ग्रैंडिस, ऐसे ही सिल्वर ओक का ग्रीविएला रोबस्टा और तुलसी का ओसिमम टेनुफ्लोरम। तो हमारे इसके एप्पल का क्या हुआ, मैलस, बैम्बू का बैम्बूसा, बनाना का मूसा, बनियान का फीकस। क्वेश्चन है हमारा, which of the following vitamins help in the absorption of calcium. निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है? ठीक है, कौन सी चीज़ एब्जॉर्ब करती है क्या, कैल्शियम को? तो कौन सी विटामिन हेल्प करती है, हमें ये तो पता ही है, विटामिन डी। ठीक है, विटामिन डी हमारे क्या कैल्शियम्स को एब्जॉर्ब करती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है मेड्यूला ऑब्लोंगाटा। मेड्यूला ऑब्लोंगाटा किसका पार्ट है? ठीक है, निम्नलिखित में से किसके, किसका एक हिस्सा है? तो ये हमें पता ही है किसका हिस्सा है, ब्रेन का, हमारे दिमाग का या मस्तिष्क का ये हिस्सा है, क्या, मेड्यूला ऑब्लोंगाटा। ठीक है, अब यह कोई पूछे, अगला क्वेश्चन अगर कोई बना दे कि मेड्यूला ऑब्लोंगाटा का फंक्शन क्या है, तो मेड्यूला ऑब्लोंगाटा जो ब्रेन का जो पार्ट है वो किसका सेंटर है, रेस्पिरेशन का और सर्कुलेशन का। जो भी सर्कुलेशन हो रही है बॉडी में, ब्लड वेसल की फंक्शनिंग हो रही है या ब्रीदिंग रेगुलेशन है, वो सारा हमारा क्या करता है, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कंट्रोल करता है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है photosynthesis in plants takes place in. जो हमारा प्रकाश संश्लेषण है वो किस भाग में होता है, कौन से पार्ट में होता है प्लांट्स के अंदर? तो हमारे प्लांट्स के अंदर कौन से पार्ट में होता है, लीव्स के अंदर होता है। लीव्स क्या करती हैं, पत्तियां क्या करती हैं, एब्जॉर्ब करती हैं किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को और लाइट को, और वो क्या बनाती हैं, खाना बनाती हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which drug is use to cure hypertension. उच्च रक्तचाप का इलाज करने के लिए किस दवा का उपयोग किया जाता है? तो कौन सी दवा है बेटा जिसका उपयोग किया जाता है, वो है हाइड्रोलाजीन। ठीक है, हाइड्रोलाजीन हमारी क्या है, हाइपरटेंशन को कंट्रोल करने के लिए या उसको क्योर करने के लिए हम इसे यूज़ करते हैं। ठीक है, तो हाइपरटेंशन, अब कोई पूछेगा कि हाइपरटेंशन क्या होता है, तो हाइपरटेंशन होता है हाई बीपी, उच्च रक्तचाप। ठीक है, इसका आ, कितना होना चाहिए हमारा, या तो 140 या फिर उससे ज़्यादा हो जाए तो वो हाइपरटेंशन की कैटेगरी में आ जाता है। इसे हम क्या भी और भी कह सकते हैं, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, ठीक है। तो याद रखना हाइपरटेंशन को हम क्या बोलते हैं, हाई ब्लड प्रेशर भी और सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर भी। और 140 और या फिर इससे ज़्यादा किसकी कैटेगरी में आ जाएगा, हाइपरटेंशन की। और वहीं हमारा लो जो हाइपोटेंशन होता है, लो बीपी, उसे हम क्या बोलते हैं, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, जो कि 90 या 80 से कम होता है। कई जगह 90 टू 140 दे देते हैं या फिर 80 टू 140 दे देते हैं, ठीक है, वो ऑप्शन टू ऑप्शन डिफर करता है। वही हमारी ये जो मेडिसिन दे रखी है राइसड्रोनेट, ये क्या करती है, ये हमारी जो कमज़ोर वीक बोन्स हो जाती हैं, जो हड्डियाँ हमारी कमज़ोर हो जाती हैं, उन्हें ट्रीट करने के लिए, उनका इलाज करने के लिए ये वाली दवाई दी जाती है, ठीक है। जो ये डायज़ेपम है, ये डायज़ेपम हमारे को कब दी जाती है, जब हमें कोई टेंशन होती है या फिर हमारी मांसपेशियों में कोई ऐंठन हो जाती है या फिर कोई फिटनेस के इलाज के लिए हमारे क्या देते हैं, डायज़ेपम, ठीक है। फॉलिक एसिड, फॉलिक एसिड किसका पार्ट है, विटामिन बी का, ठीक है। ये एक नेचुरली अकरिंग विटामिन बी है। जब भी विटामिन बी की कमी हो जाएगी तो हमारे क्या देते हैं, हमारे फॉलिक एसिड दिया जाता है, ठीक है। और हाइपरटेंशन के लिए हाइड्रोलाजीन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is used as laughing gas. Laughing gas के तौर पर किसको यूज़ किया जाता है? तो इस ये बहुत ही कॉमन और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लाफिंग गैस के रूप में किसको उपयोग किए जाने वाली गैस है, कौन सी है, वो है हमारी nitrous oxide. Option number A हो गया नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है एन टू ओ, और ये क्या होती है, हमारी कलरलेस गैस होती है। इसका मीठा सा ऑर्डर और टेस्ट होता है। ऑर्डर का मतलब होता है स्मेल, मीठी सी स्मेल या और टेस्ट भी इसका क्या होता है, मीठा सा होता है, ठीक है। और कलरलेस ये गैस है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, what is नीला थोथा। अब नीला थोथा क्या होता है? नीला थोथा हम किसे कहते हैं, कॉपर सल्फेट को, C U S O four dot five H two O, ठीक है। नीला थोथा क्या है, कॉपर सल्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the fundamental element of all organic compounds. सभी कार्बनिक यौगिकों का मूल तत्व क्या है? जो हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, जैसे साइंस में हमारी इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक फिजिकल होती है, ठीक है, तो ऐसे ही हमारे जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है उनका मूल तत्व क्या है? उनका मूल तत्व है कार्बन। उसमें सारी लिंकेजेस हमारे किससे रिलेटेड होंगी, कार्बन से होंगी। वो सारे एलिमेंट्स हमारे क्या हैं, कोवलेंटली लिंक्ड होंगे किससे, कार्बन से, ठीक है। जैसे कार्बन हमारे हाइड्रोजन से भी लिंक्ड हो सकता है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है, इन सबसे लिंक होगा किससे, शेयरिंग से। और इसीलिए इसका फंडामेंटल एलिमेंट क्या होगा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का, कार्बन, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which acid is found in vinegar. Vinegar के अंदर, सिरके के अंदर कौन सा एसिड पाया जाता है? तो सिरके के अंदर हमारा कौन सा एसिड होता है, एसिटिक एसिड, ठीक है, C H three C O O H हमारा क्या कहलाता है? एसिटिक एसिड कहलाता है। वहीं हमारा लैक्टिक एसिड किस में होता है? लैक्टिक एसिड हमारा दूध में हो गया, मिल्क प्रोडक्ट्स में। सिट्रिक एसिड सिट्रिक सिट्रस के जो फूड होते हैं, हमारे खट्टे जो पदार्थ होते हैं उनमें होता है। मैलिक एसिड जैसे हमारे वाटरमेलन हो गया, चेरीज होगी, ग्रेप्स हो गए, इनके अंदर हमारे क्या है, मैलिक एसिड होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the black board seems black because it. Black board क्यों काला दिखता है? क्यों दिखता है, क्यों बताओ, सोचो क्या है। क्या ये हमारा ब्लैक कलर क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है काले रंग को। अब कहते हैं ना ठंड में हमें क्या डार्क कलर के कपड़े पहनने चाहिए, क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा कलर्स को या फिर एब्जॉर्ब करता है किसको, लाइट को, ठीक है। तो ये हमारा ब्लैक कलर क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है या अवशोषित कर लेता है काले रंग को, इसीलिए सारी लाइट्स को वो एब्जॉर्ब कर लेगा, इसीलिए वो दिखता है क्या, ब्लैक कलर, ठीक है। नेक्स्ट है if a ball is thrown up which of the following doesn't change. अगर हमारी गेंद को या बॉल को ऊपर की ओर फेंका जाता है तो इनमें से क्या नहीं बदलता, इनमें से कौन सी चीज़ चेंज नहीं होती। अगर हम ऊपर फेंकते हैं तो स्पीड भी बदली जाएगी हमारी, ये पोटेंशियल एनर्जी स्थितिज ऊर्जा भी बदली जाती है और डिस्टेंस तो ऑफकोर्स बदला ही जाता है, ठीक है। तो हमारी क्या चेंज नहीं होगी, acceleration due to gravity change नहीं होती, गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण, ठीक है, ये हमारी चीज़ क्या है, चेंज नहीं होगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है SI unit of intensity of sound is. SI unit किसकी, साउंड की। तो साउंड की इंटेंसिटी क्या है, जो एसआई यूनिट है ध्वनि की तीव्रता, उसे हम क्या कहेंगे, वाट पर सेकेंड, ठीक है। वाट पर सेकेंड हमारी क्या है, इंटेंसिटी ऑफ साउंड की यूनिट है। वहीं जूल पर स्क्वायर मीटर किसकी है, जूल पर स्क्वायर मीटर है रेडिएंट एक्सपोजर की, ठीक है। जो भी हमारी रेडिएंट रेज आती है उनकी एक्सपोजर की को अगर हम मेजर करते हैं तो वो हमारे जूल प्रति वर्ग मीटर में नापा जाता है, ठीक है। वहीं हमारा न्यूटन पर स्क्वायर मीटर किस में नापा जाता है, किसके लिए यूज़ करते हैं हम, प्रेशर के लिए, ठीक है। न्यूटन पर स्क्वायर मीटर को हम पास्कल भी कह देते हैं और हम इसे क्या कहते हैं, ये हमें किस आ, किसकी ऐसा यूनिट होगी, ये हमारी यूनिट होगी प्रेशर की। वहीं टेस्ला पर स्क्वायर मीटर किसकी है, वेबर, इसको हम वेबर भी कहते हैं, और ये किसकी है, मैग्नेटिक फ्लक्स की, ठीक है। टेस्ला पर स्क्वायर मीटर किसकी होगी, मैग्नेटिक फ्लक्स की। तो हमें अगर क्वेश्चन पूछे जाता है SI unit of intensity of sound watt per square metre, SI unit of radiant exposure joule per square metre, SI unit of जो ये मैग्नेटिक फ्लक्स है उसकी टेस्ला पर स्क्वायर मीटर, प्रेशर की न्यूटन पर स्क्वायर मीटर, ठीक है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। To keep drinks at the same temperature for quite some time the walls of the thermos bottle are coated with. जो पीने के जो थोड़े समय के लिए समान तापमान पर रखने के लिए थर्मस की जो बोतल होती है कि दीवारों की सतह पर कौन सी या किससे लेपित किया जाता है, ठीक है, किससे कोट किया जाता है, तो वो हमारे कोट किया जाता है सिल्वर की, ठीक है, सिल्वर लेयर से उसे कोट किया जाता है जो हम रूम टेम्परेचर या सेम टेम्परेचर पर रखते हैं, ठीक है, उन बॉटल्स को।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the atmosphere exerts enormous pressure on us. जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत सारा प्रेशर हम पर डालता है, but we do not feel it because, हमें फिर भी पता नहीं लगता। जो हमारे आसपास का एनवायरनमेंट है वो हम पर भारी दबाव डाल रहा है, वातावरण है जो, लेकिन हमें कोई महसूस नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो हमारा ब्लड है वो exert a pressure slightly more than that of the atmosphere. जो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो क्या कह रहा है कि जो ब्लड एग्जर्ट करता है प्रेशर वो ज़्यादा होता है किससे, एटमॉस्फेयर से। जो हमारी बॉडी का प्रेशर है वो ज़्यादा होता है किसके, जो बाहर के वातावरण से। तो इसीलिए हमें ये नहीं पता लगता कि हमारे जो एटमॉस्फेयर है वो प्रेशर डाल रहा है, दबाव भारी डाल रहा है या नहीं डाल रहा। ऐसे और वहीं हम पानी के अगर अंदर चले जाएंगे तो हमें पता लगेगा। क्यों? क्योंकि हमारा पानी का जो प्रेशर है वो ज़्यादा होता है किससे, हमारी बॉडी से, ठीक है, हमारी ब्लड से। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sensation of weightlessness in a spacecraft in an orbit is due to the, जो एक कक्ष में, एक अंतरिक्ष यान में वजनहीनता की अनुभूति, अंतरिक्ष यान के अंदर हम हल्के क्यों महसूस करते हैं, हल्का क्यों महसूस करते हैं? क्योंकि जो एक्सेलरेशन है ऑर्बिट का वो किसके इक्वल है, एक्सेलरेशन जो बाहर है, जो ऑर्बिट में जो त्वरण में जो बाहर गुरुत्वाकर्षण है वो बराबर है किसके, जो बाहर की ग्रेविटी के बराबर है, ठीक है। जो अंदर जो एक्सेलरेशन ऑर्बिट पे चल रही है, जो वो गोल गोल घूम रहा है और वो ग्रेविटी के इक्वल हो जाता है, तो इसीलिए हमें क्या हल्कापन महसूस होता है। तो ये हमारे पंद्रह क्वेश्चन थे बच्चों, जल्दी से इन्हें रिवाइज कर लो। फिफ्टीन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, तो क्या पता इनमें से कोई एक आ जाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye and thank you.